कल्ले भी फूटेंगे और आपको ज़्यादा उत्पादन प्राप्त होगा। तो फिर आइए देखते हैं कि जो चार विधि है क्या क्या है तथा इसको हम लोग किस तरीके से इम्प्लीमेंट कर सकते हैं हमारे खेत में। उससे पहले मेरा आपसे निवेदन है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी लाइक ज़रूर करिए। अभी जैसे कि धान का रोपाई का टाइम चल रहा है और जो है कई कई जगह रोपाई हो भी चुकी है तो ये वाली जो विधि है लगभग आपको रोपाई के मतलब 20-30 दिन के अंदर ही करना रहता है। तो अगर आपकी रोपाई 20, 25, 30 दिन से ज़्यादा हो चुका है तो ये विधि इतना ज़्यादा कारगर नहीं होगा। जैसे कि हम लोग धान को रोपाई करते हैं आफ्टर नर्सरी के 30-35 दिन बाद जब हम धान की रोपाई करते हैं तो उससे जब से हम धान की रोपाई करते हैं उससे लेके 20 से लेके 40 दिन के बाद जो है धान के कल्ले फूटने का एग्जैक्ट समय होता है। तो इसी समय हमको इसकी देखभाल करनी पड़ती है। तो इस चार विधि में से सबसे पहली विधि है सही न्यूट्रिशन। कहने का मतलब धान में कल्ले फूटने के लिए नाइट्रोजन और जिंक ये दोनों बहुत ही आवश्यक होते हैं। नाइट्रोजन जो है उसकी वेजिटेबल ग्रोथ को बढ़ाता है, पौधे की जो बढ़ावार स्थिति, क्योंकि धान जो है 20 से लेकर 40 दिन रोपाई के आफ्टर 20 से लेकर मतलब रोपाई के लगभग आपको लगभग 40 से 60 दिन तक जो है धान अच्छे तरीके से बढ़ते हैं, अच्छे तरीके से अपने आप को ग्रोथ करते हैं। तो इस अवस्था में जो है नाइट्रोजन काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो नाइट्रोजन और जिंक को जो है आपको धान के रोपाई के 20-21 दिन बाद आपको दे देना है कोई भी स्थिति में। जिंक हो सके तो आप रोपाई के समय भी दे सकते हैं अगर यूरिया में मिलाने में परेशानी होती है तो, या फिर अलग अलग दोनों को छिड़क सकते हैं रोपाई के 20 दिन के बाद। दूसरे नंबर पे आती है कि खेत को सूखा रखना। जी हाँ, खेत को सूखा रखना। जैसे हम लोग फसल में रोपाई कर लेते हैं, कई बार पेटला क्लोरो वगैरह डाल देते हैं, तो उसके बाद जो है आठ दस दिन जब होता है खेत में, जब घास मतलब पेटला क्लोरो जब अपना काम कर लेता है तो उसके बाद जो है हमको खेत को सूखा रखना है। सूखा रखने का कई कारण रहता है। एक तो ये रहती है कि जब खेत सूखते हैं तो सूर्य की किरण जो है डायरेक्ट मिट्टी में पड़ता है और उसके माध्यम से उसको जड़ को भी अच्छे तरीके से गर्मी मिलती है, जिससे कल्ले फूटने में मदद होती है। अगर आप पानी फुल भर के रखे रहेंगे तो कल्ले इतना ज़्यादा नहीं फूटता जितना आप सूखे रखते हैं तो कल्ले फूटता है। सूखे रखने में एक चीज़ को आपको ध्यान में रखना है कि मिट्टी को इतना भी सूखा ना रखें कि मतलब मिट्टी फटना चालू हो जाए, मतलब उसमें नमी रहनी चाहिए और इतना नमी होनी चाहिए कि आप उंगली उसमें दबाएं तो वो आसानी से दब जाना चाहिए। तीसरे नंबर पे जो आती है बांस की बल्ली वाला जुगाड़, हमने इसको पिछले बार भी बताया था। तो ये जो बांस की बल्ली वाला जुगाड़ में ये रहता है कि आपको एक बांस ले लेना है दस पंद्रह फीट का और उसमें रस्सी बांध के जो है खेत में आपको मतलब उसको घुमाना रहता है। आप चाहें तो एक बार कर सकते हैं या फिर आप दो बार भी उसको घुमा सकते हैं। उससे होता यह है कि पौधे को एक झटका पड़ता है, मतलब जैसे वो बांस के बल्ली उसको जब वो मतलब अपने जो जड़ को पकड़ के थोड़ा पौधे उठने की स्थिति में होगा रोपाई के पंद्रह से बीस दिन के अंदर में, तो उस अवस्था में आपको एक बार बांस की बल्ली चला देना रहता है। बांस की बल्ली को बांध के, जैसे कि आप वीडियो में देख भी रहे हैं, तो इस तरीके से जो है आपको बांस की बल्ली को घुमाना रहता है, जिससे पौधे को एक हल्का झटका पड़ता है और पौधे में कंसे आना चालू हो जाता है।
चौथे नंबर पे आती है two four D ethyl ester का स्प्रे। जी आप सोच रहे हैं कि टू फोर डी तो खरपतवार नाशी है, ये क्या बता रहे हैं? देखिए टू फोर डी जो है तीन वेरिएंट में आते हैं, तो उसमें से जो इथाइल ईस्टर होता है, तो आपको मैं आपको बता दूं जो टू फोर डी है ये भी एक हार्मोन्स होता है जो पौधे को इनहिबिट करता है, मतलब पौधे के ग्रोथ को रोकता है। अगर आप ज़्यादा मात्रा में देते हैं तो पौधे को मार देता है, खासकर जैसे कि चौड़ी पत्ती वाली खरपतवार को मारने के लिए हम लोग टू फोर डी का उपयोग करते हैं। तो two four D ethyl ester को आपको पाँच एम एल पर टंकी, मतलब पंद्रह से बीस लीटर की जो हमारी टंकी होती है उसमें आपको पाँच एम एल देना रहता है और उसको आपके खेत में स्प्रे कर देना रहता है। इसमें होता यह है कि इसमें भी पौधे को एक हल्का झटका पड़ता है और पौधे में जो है कल्ले फूटते हैं। एक चीज़ मेरे को बहुत लोग पूछते हैं कि जो ये बांस की बल्ली वाला जुगाड़ है सर, छोटा खेत है तो बन जाता है एक एकड़, दो एकड़, पाँच एकड़ का, लेकिन किसी का बीस एकड़, चालीस एकड़ हो तो वहाँ पे उनको थोड़ी दिक्कत होती है। तो जैसे कि आप बांस की बल्ली नहीं घुमा सकते वहाँ पे, तो आप टू फोर डी को भी छिड़क सकते हैं और बांस की बल्ली को घुमाने के बाद भी आप टू फोर डी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इससे भी जो है काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। तो टू फोर डी को है आपको पाँच एम एल पर, पर टंकी के हिसाब से देना रहता है, जिससे कि पौधे को एक हल्का झटका पड़ता है और पौधे की ग्रोथ में कोई भी कमी नहीं आती। करेगा पौधे को एक हल्का झटका देगा जिससे कि उससे भी कल्ले फूटेंगे। तो जो चार तरीका जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक पहला है सही न्यूट्रिशन, दूसरा है खेत को सुखाना, और तीसरे नंबर पे आती है कि बांस की बल्ली वाला जुगाड़, और चौथे नंबर पे आती है two four D ethyl ester का फसल में स्प्रे करना। इसको अगर आप फॉलो करते हैं चारों के चारों जुगाड़ को, तो आपके धान में जो है काफ़ी अच्छे तरीके से कंसे आएंगे। तो फिलहाल मैं उम्मीद करूंगा आज के वीडियो कुछ काम आए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिए। तो फिर वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।